101 क्वेश्चन करते हैं। इसमें कह रहे हैं beam of light consisting of two wavelength, दो वेवलेंथ दिए हैं लैम्डा वन और लैम्डा टू, एक है सिक्स फाइव डबल जीरो एंगस्ट्रॉम और एक है five two double zero angstrom. और यंग्स डबल स्लिट का सेटअप है, स्लिट्स के बीच की डिस्टेंस दो मिलीमीटर दी हुई है और स्लिट और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस 120 सेंटीमीटर दी हुई है। ठीक है, ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको दी हुई है। और पूछ रहे हैं the least distance from the central maximum where the bright fringe due to both the wavelength coincide. कह रहे हैं दोनों वेवलेंथ की ब्राइट फ्रिंज जहाँ पे कोइंसाइड करेंगे वो डिस्टेंस आपको बतानी है। ठीक, तो जरा समझिए, सेटअप बनाते हैं पहले इसका हम। मान लिया एक स्लिट ये है और इसी तरह से एक दूसरी स्लिट ये है और ये सामने स्क्रीन है। ठीक, और ये सेंट्रल लाइन है आपकी, यहाँ पे सेंट्रल मैक्सिमा बनता है, ओ पॉइंट है। और पूछ रहे हैं यहाँ से उस पॉइंट की आप डिस्टेंस बताओ, मिनिमम डिस्टेंस निकालनी है वाई, जहाँ पे दोनों वेवलेंथ का मैक्सिमम बने। ठीक है, तो एक वेवलेंथ लैम्डा वन है, दूसरी वेवलेंथ लैम्डा टू है, एक वेवलेंथ लैम्डा वन है, दूसरी वेवलेंथ लैम्डा टू है। और यहाँ से लाइट जा रही होगी इस तरह से, यहाँ से भी लाइट जा रही होगी और उस पॉइंट पे दोनों के ही मैक्सिमा बन रहे हैं, लैम्डा वन का भी मैक्सिमा बन रहा है और लैम्डा टू का भी मैक्सिमा बन रहा है। तो हमने ऐसा माना कि लैम्डा वन का मान लिया एनथ मैक्सिमा बन रहा है, वहाँ पे एनथ मैक्सिमा बन रहा है किसका, लैम्डा वन का, और वहाँ पे एमथ मैक्सिमा बन रहा है लैम्डा टू का। ठीक, तो हमें ये वाई डिस्टेंस निकालनी है। तो जरा इक्वेशंस बनाते हैं इसकी। तो अगर एनथ मैक्सिमा बन रहा है वहाँ पे लैम्डा वन का, तो वहाँ पे इक्वेशन बनेगी जो पाथ डिफरेंस होगा, जिसको हम वाई डी ओवर डी लिखेंगे, पाथ डिफरेंस को d sine theta d tan theta d y over d. अगर ये पाथ डिफरेंस लैम्डा वन के एनथ मैक्सिमा के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो ये एन लैम्डा वन के बराबर होगा। और उसी लोकेशन पे एमथ मैक्सिमा बन रहा है लैम्डा टू का, तो वो एम लैम्डा टू के बराबर हो जाएगा। तो जरा वैल्यू देखते हैं, एन लैम्डा वन कितना है, तो लैम्डा वन है आपका six five double zero angstrom, और एम लैम्डा टू जो है वो कितना है, वो है five two double zero angstrom. तो अगर हम इसको कैंसिल आउट करें, ये जीरो जीरो कैंसिल आउट हो गया और ये थर्टीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये फोर टाइम्स और ये फाइव टाइम्स। तो ये जो एन बाई एम की वैल्यू आ रही है वो फोर बाई फाइव आ रही है। यानी सबसे पहली बार लैम्डा वन का चौथा मैक्सिमा और लैम्डा टू का पांचवा मैक्सिमा कोइंसाइड करेंगे। लैम्डा वन मतलब हो गया पैंसठ सौ एंगस्ट्रॉम, पैंसठ सौ एंगस्ट्रॉम का फोर्थ मैक्सिमा उसी पोजीशन पे पे और उसी पोजीशन पे फिफ्टी टू हंड्रेड एंगस्ट्रॉम का जो है वो फिफ्थ मैक्सिमा आपस में कोइंसाइड करेंगे। ठीक, ये पता लग गया आपको कौन सा मैक्सिमा कौन से मैक्सिमा के साथ कोइंसाइड कर रहा है। अब आपको निकालनी है वो डिस्टेंस वाई, तो आप किसी से भी फाइंड कर सकते हो, हम इन दोनों इक्वेशन से भी फाइंड कर सकते हैं और हम इसको और इसको बराबर करके भी फाइंड कर सकते हैं। तो मैं पहली इक्वेशन से फाइंड कर ले रहा हूँ। तो जो पहली इक्वेशन होगी Y D over D is equal to N lambda. N की वैल्यू कितनी है? फोर और लैम्डा वन भी आपको पता है, ठीक है, सिक्सटी फाइव हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। तो यहाँ से ये वाई डिस्टेंस पता लग जाएगी कितनी आ जाएगी, four lambda one capital D upon small D. अब क्वेश्चन के हिसाब से आपके पास सर सारी चीज़ें हैं, आपके पास लैम्डा वन है, आपके पास कैपिटल डी है, स्मॉल डी, तो इन सबको एक ही यूनिट में कन्वर्ट करके सारी वैल्यू डालनी है। आप चाहो तो सबको मीटर में कन्वर्ट कर लो या मिलीमीटर में, जिसमें चाहो आप उसमें कन्वर्ट कर लो, ठीक। मेरे हिसाब से सबको मीटर्स में कन्वर्ट कर लो, फिर बाद में मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लेना जब फाइनल आंसर आपका बन जाए, ठीक। तो ये इसकी पूरी प्रोसेस होगी और आपको 101 का एक प्रॉपर आंसर आपको मिल जाएगा। क्लियर। अब हम आते हैं 102 पे। In double slit experiment if the distance between the slits be reduced to half, slits के बीच की डिस्टेंस अगर हम आधा कर दें तो फ्रिंज विड्थ पे क्या फर्क पड़ेगा? तो जो फ्रिंज विड्थ होती है बीटा, वो होती है आपकी lambda capital D by small D. तो अगर हम फ्रिंज विड्थ, अगर हम डबल स्लिट एक्स स्लिट के बीच की डिस्टेंस को हाफ करेंगे तो फ्रिंज विड्थ आपकी डबल हो जाएगी, ठीक है। डी की जगह अगर आप डी बाई टू डालोगे तो टू ऊपर आ जाएगा, तो फ्रिंज विड्थ क्या हो जाएगी आपकी, वो आपकी डबल हो जाएगी, बी पार्ट। 183 एक कॉम्पैक्ट डिस्क है और वाइट लाइट हम उसमें डाल रहे हैं, फ्लैश कर रहे हैं वाइट लाइट, और shows coloured lines, coloured lanes, ठीक है, कलर्ड, कलर्ड फ्रिंजेस जैसी आपको दिखाई देती हैं, ठीक है। तो ये फिनोमेना किसकी वजह से होगा? This is due to the interference, A part. जो कॉम्पैक्ट डिस्क का स्ट्रक्चर होता है तो उसमें क्या होता है कि सर्कुलर फॉर्म में ग्रुप्स होते हैं, उन ग्रुप्स की जो डेप्थ है वो कम या ज़्यादा होती है, ठीक है। और जब लाइट वहाँ से टकरा के वापस रिफ्लेक्ट होकर जब वापस आती है तो उनके पाथ में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है और वो इंटरफेयर करती हैं। तो किसी लोकेशन पे किसी कलर के लिए मैक्सिमम बनता है, किसी लोकेशन पे किसी कलर के लिए मिनिमम बनता है, और इस तरह से कलर्ड लाइंस जो हैं वो दिखाई देती हैं आपको, ठीक। तो मेरे हिसाब से जो बेहतर आंसर है वो इंटरफेरेंस है, बट कई जगह इसका आंसर डिफ्रैक्शन भी दिया हुआ है, ठीक है, और कई जगह इंटरफेरेंस भी दिया हुआ है, ठीक है। तो प्रॉपरली क्लियर नहीं है कि कॉम्पैक्ट डिस्क में क्या सिचुएशन है, ठीक है। मेरे हिसाब से वो इंटरफेरेंस है। 104 में कह रहे हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है और वहाँ पे उन्होंने वेवलेंथ दी हुई है 6000 एंगस्ट्रॉम, और पाथ डिफरेंस जो है वो कह रहे हैं 1.6 माइक्रोमीटर है, तो पी पॉइंट पे क्या होगा, ठीक है। तो जरा देखते हैं, वेवलेंथ जो है वो आपकी है 6000 एंगस्ट्रॉम और पाथ डिफरेंस देखते हैं लैम्डा के टर्म्स में कितना आने वाला है। तो पाथ डिफरेंस है 1.5 माइक्रोन्स, यानी 1.5 point five into ten power minus six metre. तो इसको एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 1.5 into ten power minus six into ten power plus ten, तो ये बनेगा आपका angstrom. So it is I think 15,000 angstrom. अब अगर ये 15,000 एंगस्ट्रॉम है पाथ डिफरेंस और वेवलेंथ जो है वो 6000 एंगस्ट्रॉम है, तो ये 2.5 लैम्डा के बराबर हो जाएगा। तो जो पाथ डिफरेंस अगर हम लैम्डा के टर्म्स में लिखें तो ये 5 बाई टू लैम्डा हो जाएगा।
ठीक है, five by two lambda, two point five lambda जब निकालोगे तो पंद्रह हज़ार एंगस्ट्रॉम आ जाएगा। अब फाइव बाई टू लैम्डा इसका मतलब वहाँ पे क्या बन रहा होगा, अगर हाफ लैम्डा बाई टू होता है, हाफ लैम्डा होता है तो फर्स्ट मिनिमम बनता है, ठीक है। अगर लैम्डा बाई टू होता है तो फर्स्ट मिनिमम बनता है, थ्री लैम्डा बाई टू होता है तो सेकंड मिनिमम बनता है। तो इसी तरह से जब फाइव लैम्डा बाई टू होगा तो वहाँ पे थर्ड मिनिमम बनेगा। So your answer is third dark band occurred, C part. Next question में कह रहे हैं to demonstrate the phenomena of interference we require two sources which emit radiation of same frequency and having a definite phase relationship. So your answer is C part. खाली फ्रीक्वेंसी सेम हो जाने से बात नहीं बनती, खाली फ्रीक्वेंसी अगर सेम होगी तो हम कहेंगे वो लाइट सोर्सेज दोनों मोनोक्रोमैटिक हैं, लेकिन अगर उनके बीच का फेज डिफरेंस टाइम के साथ वेरी नहीं करेगा तो हम ये कहेंगे कि वो मोनोक्रोमैटिक के साथ साथ कोहेरेंट भी हैं। और इंटरफेरेंस फिनोमिना डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए वो जो इंटरफेरेंस पैटर्न है वो स्क्रीन पे स्टेबलाइज होना चाहिए, और स्टेबलाइज होने के लिए कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए, और कोहेरेंट सोर्सेज का मतलब है दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए और उनके बीच का जो फेज डिफरेंस है वो टाइम के साथ वेरी नहीं करना चाहिए। They must have a definite phase difference, definite phase relationship, ठीक है। तो आपका आंसर क्या बनेगा इसका, सी पार्ट। 106, A monochromatic beam of light is used for the formation of fringes on the screen by illuminating the two slits in double slit interference experiment. When the thin film of mica is interposed in the path of one of the interference beam. तो होता क्या है, तो ये हमें क्लियर पता है, अगर हम किसी एक, एक स्लिट के सामने, ठीक है, ये मान लिया सेंट्रल लाइन है, ये मान लिया स्क्रीन है, ठीक है, और एक स्लिट ये है एस वन, एक स्लिट ये है एस टू, और किसी एक स्लिट के सामने हमने कोई शीट लगा दी है, तो उसकी वजह से एडिशनल पाथ डिफरेंस आ जाएगा और पूरा का पूरा फ्रिंज पैटर्न ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। फ्रिंज विड्थ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फ्रिंज विड्थ सेम रहेगी, बट जो फ्रिंज पैटर्न है वो शिफ्ट हो जाएगा, ठीक। तो इसका आंसर बनेगा the fringe width remain same but the pattern shift. और किस तरफ शिफ्ट होता है, जिस स्लिट के सामने आप, अ, शीट इंट्रोड्यूस करते हो उसी स्लिट की तरफ जो है वो फ्रिंज पैटर्न शिफ्ट हो जाता है। So your answer is C part. 107 में कह रहे हैं in Young's double slit experiment, Young's experiment, monochromatic light is used to illuminate the two slits and interference fringes are observed on the screen placed in front of the slits. Now if a thin glass plate is placed normally in the path of the beam coming from one of the slit, ठीक है, एक, एक, एक स्लिट के सामने आपने क्या एक थिन ग्लास प्लेट लगा दी, तो फ्रिंज विड्थ में कोई चेंज नहीं होगा, हम पहले भी देख चुक-, देख चुके हैं फ्रिंज विड्थ में कोई चेंज नहीं होगा, सिर्फ फ्रिंजेस जो है, फ्रिंज पैटर्न जो है वो ऊपर नीचे शिफ्ट हो जाएगा। सो इसका आंसर बनेगा D part, there will be no change in the fringe width.
108 plane polarized light is pass through a Polaroid. On viewing through the Polaroid, we find that when the Polaroid is given one complete rotation about the direction of light, the intensity के बारे में क्या हो, ठीक। तो प्लेन पोलराइज लाइट है, उसको पोलराइड में से पास कर रहे हैं, तो ये मैंने आपको क्लास में समझाया कि जब हम पूरा 360 डिग्री घुमाएँगे तो दो ओरिएंटेशन ऐसे होंगे जिसमें उसकी पास एक्सिस जो है वो, वो प्लेन ऑफ पोलराइजेशन के अलोंग होगी, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी आउटपुट में मिलेगी, और दो ऐसे ओरिएंटेशन मिलेंगे जब उसकी पास एक्सिस प्लेन ऑफ पोलराइजेशन के 90 डिग्री होगी तो आपको जीरो इंटेंसिटी मिलेगी, ठीक है। तो पूरा एक कंप्लीट रोटेशन में दो ओरिएंटेशन मैक्सिमम इंटेंसिटी के मिलेंगे और दो ओरिएंटेशन जीरो इंटेंसिटी के मिलेंगे, ठीक। The intensity of light gradually decreases to zero and remains at zero, गलत। The intensity of light gradually increases to maximum and remains maximum, गलत। There is no change in the intensity of light, बिल्कुल गलत। The intensity of light varies such that it is twice maximum and twice zero, perfect. D part answer बनेगा आपका। 109 में कह रहे हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है। L is the distance between the slits and the screen upon which the interference pattern is observed. L जो है वो स्क्रीन की डिस्टेंस है और X is the average distance between the adjacent fringe. X जो है वो फ्रिंज विड्थ है और D जो है वो स्लिट सेपरेशन है। तो वेवलेंथ के बारे में पूछ रहे हैं, तो बहुत ही सिंपल है। जो फ्रिंज विड्थ होती है जिसको हम बीटा लिखते हैं वो होती है lambda capital D upon small D. अब जो फ्रिंज विड्थ है वो है आपकी एक्स, लैम्डा आपको निकालना है, कैपिटल डी आपका एल है और स्मॉल डी तो स्मॉल डी दिया है। तो बताइए जरा वेवलेंथ कितनी आ जाएगी, तो वेवलेंथ आपकी आ जाएगी X small D upon capital L, A part. 110 wave nature of light follows because, wave nature जो है वो मतलब किस किन एक्सपेरिमेंट से फॉलो होता है, तो light travels in straight line नहीं, ये वेव और पार्टिकल दोनों में हो सकता है, पार्टिकल भी सीधी लाइन में जा सकता है। Light exhibit the phenomena of reflection and refraction, reflection और रिफ्रैक्शन जो है आ, वो पार्टिकल नेचर और वेव नेचर दोनों से ही सक्सेसफुली एक्सप्लेन हो पाया, हो गया, ठीक। Light exhibit the phenomena of interference, हाँ इंटरफेरेंस एक ऐसा फिनोमिना है जो सिर्फ वेव नेचर से एक्सप्लेन होगा, तो इसलिए आंसर क्या बनेगा इसका, सी पार्ट। तीन फिनोमिना है, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन एंड पोलराइजेशन, ये एक्सक्लूसिवली वेव नेचर पे डिपेंडेंट है, जबकि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो वेव नेचर कम पार्टिकल नेचर पे ज़्यादा डिपेंडेंट है। पार्टिकल नेचर जो है वो ज़्यादा डिपेंडेंट है, बट उस पार्टिकल की एनर्जी जो है वो वेव की फ्रिक्वेंसी से ही आई है।
लेकिन उसमें जो लाइट है वो पार्टिकल की तरह बिहेव कर रही है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में। और रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन जो है ये दोनों फिनोमिना वेव और पार्टिकल दोनों से एक्सप्लेन हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रख लेना है, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों से एक्सप्लेन हो जाते हैं। इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन एंटायरली वेव फिनोमिना है, और जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो मोर और लेस पार्टिकल फिनोमिना है, बट उस पार्टिकल की जो एनर्जी है वो वेव, वेव की फ्रिक्वेंसी से ही डिटरमाइन हो रही है। 111, two identical light sources emit light of same wavelength, they will exhibit interference if, देखो सेम वेवलेंथ की इसका मतलब मोनोक्रोमैटिक तो हो गई, बट अब उनके बीच का जो फेज डिफरेंस है वो अगर टाइम के साथ कांस्टेंट हो जाए तो वो इंटरफेरेंस पैटर्न जो है स्टेबलाइज कर देंगे, ठीक है। Phase difference remains constant, phase difference are distributed randomly, intensities remains constant, intensity distributed randomly. Intensity का ज़्यादा खेल नहीं है या फेज डिफरेंस का खेल है। Phase difference remains constant, so your answer is A part. 112, in a Young's double slit experiment the spacing between the two slit, spacing दी है 0.1 मिलीमीटर और स्क्रीन दी है 1 मीटर डिस्टेंस पे, और वेवलेंथ आपको दी है 5000 एंगस्ट्रॉम, और फ्रिंज विड्थ पूछ रहे हैं, बहुत ही सिंपल है। फ्रिंज विड्थ बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये होता है lambda capital D by small D, ठीक है। सारी वैल्यू डालिए, सबको एक ही यूनिट में कन्वर्ट कर लेना। अगर सेंटीमीटर चाहिए तो सबको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेना, मीटर चाहिए तो सबको मीटर में कन्वर्ट कर लेना। मुझे आसान लगता है कि सबको मीटर में कन्वर्ट करना, उसके बाद फिर जो फाइनल आंसर आएगा उसको हमें सेंटीमीटर मीटर जिसमें भी रखना है उसमें रख सकते हैं। तो बस वैल्यू डालनी है और आपको आंसर मिल जाएगा। In double slit interference experiment is set up in a chamber that can be completely evacuated. एक चैम्बर में हमने वाई डी एस सी सेटअप किया है और उसमें हम वैक्यूम बना सकते हैं, जरूरत पड़े तो वैक्यूम बना सकते हैं। With monochromatic light and interference pattern is observed, एक इंटरफेरेंस पैटर्न हमको मिला। When the container is open to air, जब उसके अंदर हवा भरी हुई थी। अब हमने उस कंटेनर को इवैक्यूएट कर दिया तो इंटरफेरेंस पैटर्न में क्या फर्क पड़ेगा, फ्रिंजेस में क्या फर्क पड़ेगा, ठीक। तो पहले केस में एयर है तो एयर में जो वेवलेंथ होती है, ठीक है, वो स्लाइटली कम होगी वैक्यूम की वेवलेंथ से, ठीक है। जनरली तो हम एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैल्यू वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम ही मान के चलते हैं 1, बट एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो 1 से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, 1.0003, ठीक। तो इसमें लिख भी रहे हैं कि केयरफुल ऑब्जर्वर, अप्रोक्सीमेट आंसर नहीं बताना है, केयरफुल ऑब्जर्वर, ठीक है। तो अगर एयर में की वेवलेंथ थोड़ी सी कम होती है तो एयर में फ्रिंज विड्थ कम होगी, और जैसे ही आप वैक्यूम क्रिएट करोगे फ्रिंज विड्थ थोड़ी सी बढ़ जाएगी, क्योंकि फ्रिंज विड्थ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है लैम्डा डी अपॉन डी, ठीक। तो जब हम कंप्लीटली इवैक्यूएट करेंगे तो जो फ्रिंजेस हैं they move slightly further apart, fringe width slightly बढ़ जाएगी। So your answer is B part.
In Huygens wave theory the locus of all the points in the same state of vibration. Same phase के सारे पॉइंट्स को जब हम कनेक्ट करते हैं तो उसी का नाम वेव फ्रंट होता है, ठीक है। वेव फ्रंट क्या है कि अगर मान लीजिए वेव ट्रेवल कर रही हैं तो सेम फेज के जो पॉइंट्स को अगर हम कनेक्ट करेंगे तो उससे जो बनेगा उसी का नाम क्या होता है, wave front. C part. Next question में कह रहे हैं interference fringes are obtained due to interference of waves from two coherent sources of light with amplitude. देखते हैं क्या कहते हैं वो। With amplitude A one and A two, और ए वन जो है टू ए टू के बराबर है। मतलब अगर दूसरी वाली वेव का एम्पलीट्यूड ए है तो पहली वाली वेव का एम्पलीट्यूड उसका डबल है, टू ए के बराबर है। अब आपसे पूछ रहे हैं मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो पूछ रहे हैं, तो मुझे ये बताओ मैक्सिमम एम्पलीट्यूड कितना होगा। तो एम्पलीट्यूड का पहले रेशियो निकालते हैं, तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड हो जाएगा इनका सम दैट इज थ्री है, ठीक। और मिनिमम एम्पलीट्यूड कितना होगा, तो मिनिमम एम्पलीट्यूड होगा इनका difference that is A, two A minus A that is A, ठीक। और मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी का जो रेशियो होगा वो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड और मिनिमम एम्पलीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होगा, क्योंकि इंटेंसिटी एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है। ये बात समझ में आ रही है आपको? ठीक। तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड जो है वो थ्री ए है और नीचे ए है, थ्री ए का स्क्वायर होगा तो वो जाएगा नाइन ए स्क्वायर और नीचे आपका ए स्क्वायर है, तो ये डिवाइड हो गया, क्या आंसर बनेगा nine. So your answer is C part, 115 का सी पार्ट। ठीक है, अब हम 116 पे आते हैं। इसमें कह रहे हैं beam of light of wavelength 600 nanometre from a distance source falls on a slit 1 millimetre wide and the resulting diffraction pattern is observed on a screen 2 metre away. ठीक है, तो देखिए आपके पास क्या क्या है, आपके पास वेवलेंथ है, आपके पास स्लिट की विड्थ है और आपके पास स्क्रीन की डिस्टेंस है, और ये सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन का क्वेश्चन है। अब पूछ रहे हैं the distance between the first dark fringe on the either side of the central bright fringe. ठीक है, तो डिफ्रैक्शन पैटर्न जो बनता है, अगर मैं डिफ्रैक्शन पैटर्न यहाँ बनाऊँ तो वो कुछ इस तरह से बनता है, इस तरह से डिफ्रैक्शन पैटर्न बनता है। जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है, जिसको प्राइमरी मैक्सिमा कहते हैं, उसकी विड्थ डबल होती है। ये होगा, ये फर्स्ट मिनिमा होगा, ये आपका नीचे की तरफ फर्स्ट मिनिमा होगा। तो बस फर्स्ट डार्क फ्रिंजेस के बीच का गैप पूछ रहे हैं आपको, फर्स्ट डार्क फ्रिंज ऊपर और फर्स्ट डार्क फ्रिंज नीचे के बीच का गैप, यानी आपसे पूछ रहे हैं कि जो प्रिंसिपल मैक्सिमा है उसकी विड्थ कितनी है, तो उसकी विड्थ होती है two lambda capital D upon small D. तो आपको सारी वैल्यू डाल देनी है, आपके पास सब कुछ है, और आपको सेंट्रल मैक्सिमा तो नहीं कहना चाहिए, प्राइमरी मैक्सिमा कहना चाहिए, उसकी विड्थ आपको मिल जाएगी।
If a torch is used in place of monochromatic light in Young slit experiment, आपको कोई फ्रिंजेस नहीं मिलेंगी क्योंकि टॉर्च की जो लाइट होती है नहीं मोनोक्रोमैटिक होती है नहीं कोहेरेंट होती है, ठीक है। Fringes will appear for monochromatic light, but torch की लाइट तो मोनोक्रोमैटिक होती नहीं। इन प्लेस ऑफ लिखा है ना मोनोक्रोमैटिक लाइट, टॉर्च यूज कर रहे हैं in place of monochromatic light. Fringes will appear for a moment and then they will disappear. No fringes will appear, fringes will appear and disappear continuously. Answer आपका बनेगा सी पार्ट, कोई फ्रिंजेस अपीयर नहीं होंगे, न तो वो मोनोक्रोमैटिक है और न ही वो कोहेरेंट है। 118 interference pattern obtained on the screen due to two identical coherent sources of monochromatic light. The intensity of central bright fringe is I. तो जरा समझना इस बात को, मान लिया ये आपका एक वाई डी एस सी का सेटअप है, ठीक, और एक सोर्स की इंटेंसिटी मान लिया आई नॉट है तो दूसरे की भी आई नॉट है, तो सेंट्रल मैक्सिमा की जो इंटेंसिटी होती है फोर आई नॉट होती है, और फोर आई नॉट को उन्होंने बोला है आई, ठीक है, उन्होंने ऐसा कहा है कि सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की इंटेंसिटी आई है तो I is equal to four I naught, ठीक। अब कह रहे हैं when one of the source is blocked the intensity becomes I naught. अगर आपने एक की, अ, अब यहाँ थोड़ा मुश्किल हो जाए क्योंकि आई नॉट उन्होंने फिर से टर्म यूज़ कर लिया और हम आई नॉट यूज़ कर चुके हैं, तो हम आई नॉट नहीं यूज़ करते फिर, ठीक है, तो हम कुछ और इंटेंसिटी यूज़ करते। तो मैंने कहा चलो एक सिंगल की इंटेंसिटी जो है वो मैं कह देता हूँ चलो I dash है, ठीक, तो इसकी वजह से भी इंटेंसिटी क्या होगी I dash, और सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी होगी फोर I dash, और फोर I dash का नाम उन्होंने रखा है आई, ठीक है, आई नॉट नहीं यूज़ कर रहे हैं क्योंकि आई नॉट वही यूज़ कर रहे हैं तो हम नहीं कर रहे यूज़, ठीक। अब कह रहे हैं कि अगर हमने एक सोर्स को ब्लॉक कर दिया, मान लिया कोई सा एक सोर्स है इसको हमने ब्लॉक कर दिया, इसको बंद कर दिया यहाँ से, तो अब स्क्रीन पे इंटेंसिटी, अब कोई फ्रिंज, फ्रिंज पैटर्न तो बनेगा नहीं, अब कोई इंटरफेरेंस मैक्सिमम मिनिमा तो बनेगा नहीं, अब तो पूरी स्क्रीन पे यूनिफॉर्म इंटेंसिटी रहेगी और वो इंटेंसिटी वही होगी जो कि सेकंड सोर्स की इंटेंसिटी होगी, यानी अब पूरी स्क्रीन पे इंटेंसिटी जो रहेगी वो I dash के बराबर रहेगी, ठीक। और इसका नाम उन्होंने लिखा है आई नॉट, I dash का नाम उन्होंने क्या लिखा है आई नॉट, और फोर I dash का नाम लिखा है उन्होंने आई, और इनका रेशियो पूछ रहे हैं। तो यहाँ से साफ पता लग रहा है दोनों को डिवाइड कर लो आप, तो आई अपॉन I dash जो आपका आई आई अपॉन आई नॉट जो आपका आएगा वो आपका फोर के बराबर हो जाएगा, तो I is equal to four I naught. So your answer is D part. For which of the following colours will the fringe width will minimum in a double slit experiment. अब सिंपल समझने वाली बात है कि फ्रिंज विड्थ जो होती है वो लैम्डा डी अपॉन डी होती है। अब फ्रिंज विड्थ आपको चाहिए मिनिमम, तो मिनिमम के लिए वेवलेंथ मिनिमम होनी चाहिए, और वेवलेंथ मिनिमम कौन से कलर की होती है, वॉयलेट की। So your answer is A part.
Ray optics is valid when characteristic dimensions are, ठीक है, मतलब जिस जो भी आपके पास इंस्ट्रूमेंट्स है उनकी डायमेंशन जो है वो वेवलेंथ से काफ़ी बड़ी होनी चाहिए, तब रे OPTICS होती है। और उनकी डायमेंशन अगर वेवलेंथ के ऑर्डर में आनी शुरू हो जाएँगी तो डिफ्रैक्शन वगैरह होना शुरू हो जाएगा, फिर wave optics काम करेगी, रे OPTICS काम नहीं कर पाएगी फिर, ठीक है। तो ray optics is valid, general question है, ray optics is valid when the characteristic dimensions are same order of the wavelength, much smaller, much larger than the wavelength of light. So your answer is C part. To get high resolving power of an telescope one should use, ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टेलीस्कोप की रिजॉल्विंग पावर का फॉर्मूला देखना पड़ेगा। तो इसका जो फॉर्मूला होता है टेलीस्कोप की रिजॉल्विंग पावर का, तो वो होता है resolving power of telescope is D upon 1.22 lambda. Lambda तो वो लाइट की वेवलेंथ है जो हम यूज़ कर रहे हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए, और डी जो है वो डायमीटर है, ठीक है, डायमीटर है ऑब्जेक्टिव लेंस का, ठीक है, जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसका डायमीटर है, ठीक। तो डायमीटर अगर ज़्यादा होगा, ठीक है, डायमीटर अगर ज़्यादा होगा, डायमीटर अगर बड़ा होगा, डायमीटर बड़ा होगा तो उसकी रिजॉल्विंग पावर भी बड़ी होगी। तो ऑब्जेक्टिव जो है वो लार्ज अपर्चर का होना चाहिए। अगर ऑब्जेक्टिव लार्ज अपर्चर का होगा तो उसका डायमीटर बड़ा होगा, उसका डायमीटर बड़ा होगा तो रिजॉल्विंग पावर जो है वो टेलीस्कोप की वो भी ज़्यादा होगी, ठीक। ठीक है, ये बात क्लियर है आपको। तो ये फॉर्मूला है रिजॉल्विंग पावर ऑफ टेलीस्कोप। अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं resolving power of an optical instrument is limited essentially by the phenomena of diffraction. Diffraction की वजह से जो रिजॉल्विंग पावर है वो लिमिटेड हो जाती है, ठीक है, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। जो डिफ्रैक्शन पैटर्न होता है वो अगर डिफ्रैक्शन पैटर्न अगर दोनों, जैसे मान लिया ऐसा समझना, जैसे मान लिया दो पॉइंट ऑब्जेक्ट्स हैं बहुत क्लोज हैं, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ये, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ये, तो जब हम इनकी इमेज बना रहे होंगे तो ये जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है इसकी इमेज जो है वो डिफ्रैक्ट, डिफ्रैक्शन पैटर्न आ जाएगा उसमें, और ये जो पॉइंट ऑब्जेक्ट है इसकी भी इमेज में एक डिफ्रैक्शन पैटर्न आ जाएगा, और दोनों के डिफ्रैक्शन पैटर्न, डिफ्रैक्शन की डिस्क अगर ओवरलैप हो गई, ठीक है, तो फिर हम कहेंगे रिजोल्यूशन में दिक्कत है, ठीक है। तो सिचुएशन ये है कि रिजॉल्विंग पावर जो है किसी भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की वो इसलिए लिमिटेड होती है due to the phenomena of diffraction. So ये आंसर इज बी पार्ट, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। 123 बहुत ही आसान है ये। यंग्स डबल स्लिट का एक्सपेरिमेंट है, डिस्टेंस बिटवीन द स्लिट्स जो है वो स्मॉल डी है, distance of the screen from the disc slits capital D है, और वेवलेंथ लैम्डा है, और फ्रिंज विड्थ पूछ रहे हैं, बिल्कुल खत्म हो गया ये, ठीक है। फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला होता है lambda capital D upon small D. So your answer is B part.
Image of a point object by lens is not a point but a minute disc. ठीक है, यही मैं बात समझा रहा था आपको कि कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट है, उसकी जो इमेज होती है वो, वो पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं होती है, वो एक डिस्क की तरह बनती है, और डिस्क बनती है डिफ्रैक्शन की वजह से। ठीक, और एक पॉइंट ऑब्जेक्ट और दूसरे पॉइंट ऑब्जेक्ट की, की जो इमेज डिस्क बन रही है, अगर वो डिस्क आपस में ओवरलैप हो जाए तो हम ये कहेंगे कि ये जो इमेज है वो रिजॉल्व नहीं है, वेल रिजॉल्व नहीं है। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है आपको? तो ये किसकी वजह से था? तो पिछला क्वेश्चन हमने देखा था, ये किसकी वजह से होता है? ये होता है डिफ्रैक्शन की वजह से। Formation of fringes in Young's double slit experiment is due to. Young's double slit experiment में फ्रिंजेस क्यों बनती हैं? सिंपल है, इंटरफेरेंस की वजह से बनती हैं। A part. In Young's double slit experiment width of two slits are not equal. Width जो है वो बराबर नहीं है, विड्थ बराबर नहीं तो इंटेंसिटी बराबर नहीं होगी। The amplitude of the two waves are in ratio three is to one. ठीक है, एक का एम्पलीट्यूड थ्री ए है और दूसरे का एम्पलीट्यूड ए मान लेते हैं। विड्थ बराबर नहीं है, इंटेंसिटी बराबर नहीं है, एम्पलीट्यूड बराबर नहीं है। और मैक्सिमम और मिनिमम का रेशियो पूछ रहे हैं, ratio of amplitude of maxima and minima. तो मैक्सिमा का एम्पलीट्यूड तो दोनों का सम होगा तो फोर ए हो जाएगा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, और मिनिमम एम्पलीट्यूड दोनों का डिफरेंस होगा तो वो टू ए हो जाएगा। तो ए मैक्स और ए मिन अगर हम निकालें तो ये फोर ए और टू ए क्या आ जाएंगी, तो इनका जो रेशियो आएगा वो रेशियो हो जाएगा two is to one. So your answer is C part. The maximum number of possible interference maxima for slit separation equal to twice the wavelength. Slit separation जो है स्मॉल डी जो है वो टू लैम्डा के बराबर है। तो मैक्सिमम पॉसिबल इंटरफेरेंस मैक्सिमा कितने बनेंगे? तो डी अगर टू लैम्डा है इसका मतलब सेकंड मैक्सिमा तक बन सकता है, क्योंकि मैक्सिमम से मैक्सिमम जो पाथ डिफरेंस होता है, मैक्सिमम से मैक्सिमम पाथ डिफरेंस वो डी के ही बराबर होता है और वो टू लैम्डा के बराबर है। इसका मतलब आपको सेकंड मैक्सिमा मिल सकता है, सेकंड, सेकंड मैक्सिमा मिल सकता है। तो दो मैक्सिमा ऊपर मिलेंगे, दो मैक्सिमा नीचे मिलेंगे, एक सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा। तो टोटल कितने मैक्सिमा मिलेंगे आपको? पांच। C part. Two coherent sources have intensity, दो कोहेरेंट सोर्सेज हैं उनकी इंटेंसिटी का रेशियो दिया है, ठीक है। I one upon I two का रेशियो दिया है twenty five is to four. तो एक की ट्वेंटी फाइव मान लेते हैं, एक की फोर मान लेते हैं, ऐसे मान लो आप। और मैक्सिमम मिनिमम का रेशियो पूछा है, तो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी होती है वो होती है under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर, ठीक। और जो मिनिमम इंटेंसिटी होती है वो होती है under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। तो मैं I one को मान लो पच्चीस, आई टू को मान लो चार, रेशियो ही तो करना है आपको। तो पच्चीस का अंडर रूट लेंगे पाँच, चार का अंडर रूट लेंगे दो, पाँच और दो ऊपर आ जाएगा सात का स्क्वायर, और नीचे आ जाएगा पाँच माइनस दो मतलब तीन का स्क्वायर। तो ये आंसर आपका बनेगा forty nine is to nine. So your answer is C part.
In a Young's double slit experiment, if the phase difference between the two waves, two interfering waves at a point is phi, तो इंटेंसिटी पूछ रहे हैं किस एक्सप्रेशन से आ जाएगी। तो फाई अगर फेज डिफरेंस है तो इंटेंसिटी का रेशियो रिलेशन बनेगा I is equal to I one plus I two plus two under root I one I two, under root बंद हो जाता है यहाँ पे, और कॉस फेज डिफरेंस जो कि यहाँ पे फाई दिया। तो ये दोनों मिलके एक कांस्टेंट बना लेंगे और ये अपने आप में एक कांस्टेंट होगा। तो इसका जो फॉर्मेट होगा वो आपका आ जाएगा A plus B times cos phi, ये फॉर्मेट बनेगा इसका। So your answer is D part. In a Young's double slit experiment on interference, the ratio of intensity of bright and dark band, ठीक है, यानी आई मैक्स और आई मिन के बारे में बताया कि आई मैक्स और आई मिन का रेशियो आपको दिया है, कितना दिया है सिक्सटीन इज टू वन, और आपसे एम्पलीट्यूड का रेशियो पूछ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ही आसान है। अगर आई मैक्स और आई मिन का रेशियो ये है और आई मैक्स जो होता है वो ए मैक्स का स्क्वायर और आई मिन ए मिन का स्क्वायर के रेशियो के बराबर होगा सिक्सटीन इज टू वन। तो ए मैक्स और ए मिन का रेशियो कितना आ गया, ए मैक्स और ए मिन का रेशियो आ जाएगा, अंडर रूट लगाएँगे तो फोर इज टू वन। और जो मैक्सिमम, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होता है वो होता है A one plus A two, और मिनिमम एम्पलीट्यूड होता है A one minus A two. अब जरा क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, अभी आंसर बन जाएगा। तो four A one minus four A two is equal to A one plus A two. तो इसको इधर ले आते हैं तो ये थ्री ए वन हो जाएगा, और इसको इधर ले जाते हैं तो फाइव ए टू हो जाएगा ये। तो ये A one upon A two का जो रेशियो आ जाएगा वो फाइव इज टू थ्री आ जाएगा। तो ये एम्पलीट्यूड्स का रेशियो आपको मिलेगा। So your answer is D part. Bright colours exhibited by spider web expose to the sunlight, ठीक है, स्पाइडर वेब मतलब एक पतला धागा है और उससे कलर्स बन रहे हैं, ठीक है, सनलाइट में उसके कलर्स बन रहे हैं। तो ये जो है ये डिफ्रैक्शन होगा, it is due to diffraction, C part, ठीक है। जब भी कोई हिंड्रेंस इतना पतला होता है कि उसका साइज वेवलेंथ के ऑर्डर का होता है तो लाइट्स बेंड हो जाती हैं। तो कुछ लाइट नीचे की सरफेस से बेंड करेगी, कुछ ऊपर की सरफेस से बेंड करेगी, और अलग-अलग लोकेशन पे अलग-अलग कलर्स के लिए पाथ डिफरेंस मैक्सिमा के करस्पॉन्डिंग हो जाएगा, तो वहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम बनने शुरू हो जाएँगे, ठीक। तो मेजर पार्ट जो है वो किसकी वजह से आएगा इसमें, डिफ्रैक्शन की वजह से। Ordinary light incident on a glass slab at the polarizing angle suffers a deviation of 22। Polarizing angle पे गिर रहा है, ठीक है, यानी ये आपका इंटरफेस हो गया, यहाँ पे 1 मान लेते हैं, यहाँ पे म्यू मान लेते हैं ग्लास, और ये लाइट जो है इस तरह से आ रही है, ये ऑप्टिकल नॉर्मल होगा और इस तरह से लाइट चली जाएगी बेंट होके, और ये लाइट जो है प्लेन पोलराइज लाइट होगी, ये रिफ्रैक्टेड लाइट है, ये इंसिडेंट लाइट है। और जो डेविएशन है वो 22 डिग्री का डेविएशन है। इसका मतलब आई, जैसे एक लाइट अगर ये आती है और ये सीधी चली जाती है इस तरह से, ठीक, तो यही तो माना जाएगा डेविएशन कितना होगा। तो ये पूरा एंगल अगर आपका आई है तो ये वाला पूरा एंगल भी कितना होगा, आई होगा, ये वाला एंगल कितना होगा, आर होगा, ये पूरा एंगल आई होगा, ये पूरा एंगल आई होगा, तो ये जो डेविएशन का एंगल है वो आई माइनस आर होगा, आई माइनस आर. तो दो इक्वेशन बनने वाली हैं, आई माइनस आर जो एंगल दिया है वो आपको 22 डिग्री दिया है। दूसरी बात, अगर मैं पूछूँ आपसे आई प्लस आर कितना होगा तो वो 90 डिग्री होगा, क्योंकि पोलराइजेशन के केस में ये वाला पूरा एंगल 90 होता है, तो आई और आर का सम जो होगा वो भी 90 डिग्री होगा। तो दोनों का सम 90 है और डिफरेंस 22 है। तो बस एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पूछ रहे हैं, आर पूछ रहे हैं, तो माइनस कर देते हैं फिर इसको, माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ माइनस टू आर आ जाएगा, और ये माइनस टू आर जो है वो आपका कितना आने वाला है, माइनस सिक्सटी एट आने वाला है। तो जो आर आ जाएगा वो 34 डिग्री आ जाएगा आपका। अगर रिफ्रैक्शन का एंगल पूछ रहे हैं 34 और प्रिज्म का, वो सॉरी इंसिडेंट का एंगल पूछ रहे होते तो 90 माइनस थर्टी फोर, एक पर्टिकुलर आंसर मिल जाता आपको ये पार्ट। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, इंटरफेरेंस पैटर्न जो है वो स्क्रीन पे देख रहे हैं और वेवलेंथ 6000 एंगस्ट्रॉम है। तो जो वेवलेंथ दी हुई है इस क्वेश्चन में वो आपको 6000 एंगस्ट्रॉम दी हुई है। और क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि at a certain point on the screen third dark fringe पूछ रहे हैं। तो थर्ड वार डार्क फ्रिंज के लिए जो पाथ डिफरेंस होना चाहिए S two P minus S one P या S one P minus S two P, ये आपका होना चाहिए 2.5 लैम्डा, क्योंकि फर्स्ट डार्क के लिए होता है lambda by two, second dark के लिए होता है थ्री बाई टू लैम्डा और थर्ड डार्क के लिए तो फाइव बाई टू लैम्डा। तो ये आपका आ जाएगा 2.5 लैम्डा, और लैम्डा जो है वो 6000 एंगस्ट्रॉम है। एंगस्ट्रॉम को अगर मैं माइक्रोमीटर्स में लिखूं तो मुझे ऐसा लगता है कि 10 की पावर माइनस फोर से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो ये माइक्रोमीटर आ जाएगा। तो देखते हैं कितना आने वाला है। तो ये तीन जीरो खत्म हो जाएँगे तो 10 की पावर माइनस वन बचेगा और 6 से 2.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 आ जाएगा। तो ये 1.5 माइक्रोमीटर हो गया, 1.5 माइक्रोमीटर पाथ डिफरेंस होगा। So your answer is B part.